बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज की Recipe बहुत ही स्पेशल और बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। ख़ास बात ये कि बनानी बहुत आसान है। यहाँ पे पाँच से छः टेबल स्पून कुकिंग ऑयल लेंगे, हाफ टी स्पून इसमें हम ज़ीरा लेंगे, थोड़ा सा इसको कड़कड़ाएंगे और इसमें ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको हम तीन से चार मिनट पकाएंगे। ठीक है, जब ये गोल्डन होना शुरू हो जाएगा ना तब इसमें हम प्याज ऐड कर देंगे। एक बड़े साइज़ का मैंने प्याज लिया है जिसको मैंने अच्छे से चॉप कर लिया था और यहीं पे एक बड़े साइज़ का इसमें खूबसूरत सा टमाटर भी ऐड कर देंगे। चलें जी, अब करते हैं मिक्सिंग। शानदार सा मसाला हमारा तैयार होने वाला है। इसमें हम ऐड कर देंगे कुछ मसाले, वन टीस्पून नमक चल जाएगा, वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे, हाफ टी स्पून हल्दी ऐड कर देंगे और करारा करने के लिए हमारे पास है काली मिर्च एक चुटकी यानी कि वन फोर्थ टी स्पून, थोड़ा सा खुश धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। अब हम इसकी करेंगे अच्छी भली सी भुनाई जब तक कि टमाटर इसमें नरम होके मिक्स नहीं हो जाते। ये लें जी, अब हम इसमें दही ऐड कर देंगे, तकरीबन पाँच से छः टेबल स्पून दही को जब भी ऐड किया जाता है अच्छी तरह से फेंट के ऐड किया जाता है। ठीक हो गया, जैसे ही दही इसमें अच्छे से पक जाएगी,
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं Fiaz Ansari. चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो की वीडियो को लाइक कीजिएगा।
तीन अदद हमें अंडे चाहिए होंगे, इनको हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे और ये ले जी अंडे अच्छे से फेंट गए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे। जब अंडे ऐड करेंगे तो एकदम से हम चम्मच नहीं हिलाएंगे ताकि इसके अच्छे से क्यूब्स बन जाए, अच्छे से साइज़ का ये जो है पक जाए, वरना ये बिल्कुल ही मिक्स हो जाता है। ठीक हो गया, यहाँ पे फ्लेम को थोड़ा हाई कर दें ताकि ये अंडा जल्दी से इसमें पक जाए। ठीक हो गया, तो ये देखें जी, अब हम इसको पलटेंगे, आपको अंडे के बड़े बड़े ब्लॉक्स नज़र आएंगे। ये खूबसूरत भी लगते हैं और इनका टेस्ट भी ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू के मिक्स हो जाए। हरी मिर्चें बारीक कटी हुई इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे एक बॉल भर के Matar, जिनको हमने पहले ही अच्छे से बॉयल कर लिया था। अगर हम सादे पानी में Matar को बॉयल करें ना साइड पे तो वो बहुत जल्दी बॉयल हो जाते हैं। ठीक है, इससे हमारा टाइम जो है बहुत ज़्यादा बच जाता है। वैसे सालन के अंदर इसको बॉयल करें ना, पकाएँ तो बहुत टाइम ले जाते हैं। चलें जी, यहाँ पे हरा धनिया हम इसमें ऐड कर देंगे और शानदार सी इसकी जो सालन की गाढ़ी सी कंसिस्टेंसी है वो तैयार है। और यहीं पे हम फ्लेम को कर देंगे ऑफ और चलते हैं फाइनल लुक की तरफ और देखते हैं कि इसकी कैसी लुक आई है। ठीक हो गया, चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बढ़ते जो सुने हमारा तो हमारे खानों में। तो मेरे प्यारे शानदार Matar अंडे की Recipe तैयार है, एग एंड Matar Ki Recipe तैयार है। इसी तरह ये मेरी Tasty Recipes के लिए, क्विक एंड Easy Recipes के लिए हमारे चैनल के सेक्शन में जाइए। तो हम देखिए अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।